कक्षा 6 की विज्ञान की पाठे पुस्तक विज्ञान 1 प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ 9 सजीव विशेश्टाएं एवं आवास तो आईए अब सुनते हैं पाठ 9 प्रस्तुत है पाठ 9 शीर्शक है सजीव विशेश्टाएं एवं आवास तो आईए अब सुनते हैं पाठ 9 सजीव विशेश्टाएं एवं आवास प्रिश्ट 89 पहली और बूजो चटियों में अनेक रोमांचक स्थानों की सैर पर गए ऐसी ही एक यात्रा पर वे रिशीकेश में गंगा नदी देखने गए उन्होंने हिमाले की हिमाच छादित परवत श्रिंखला के कुछ परवतों का परवता रोहन किया जहां बहुत ठंड थी इन परवतों पर उन्होंने ओक, चीड एवं देवदार जैसे अनेक विरिक्ष देखे जो उनके मैदानी क्षेतर के विरिक्षों से बहुत अधिक भिन्न थे एक और अभियान में उन्होंने राजिस्थान की आत्रा की और उंट पर उंशन मरुस्थल भी घूमें यहां से उन्होंने नाक फनी के अनेक प्रकार के पौधे एकत्र किये अंत में वे पुरी गए और उन्होंने समुद्र तटकी सेर की और वहां केजू राइना के विरिक्ष की कतार देखी इन स्थानों के भ्रमण के रुमांचक एवं उल्लास पूर्ण क्षणों का स्मरण करते हुए उन्हें अचानक एक विचार आया ये सभी स्थान एक दूसरे से बहुत भिन्न थे कुछ बहुत ठंडे थे, कुछ बहुत उश्ण एवं शुष्क तथा कुछ स्थान आर्द्र थे परन्तु उन सभी स्थानों पर अनेक प्रकार के बहुत सारे जीव यानि सजीव वस्तुएं थे उन्होंने यह जानने की कोशिश की कि क्या प्रित्वी पर कोई ऐसा भी स्थान है जहां कोई भी जीव नहीं पाया जाता बूजो ने अपने घर के आसपास के स्थानों का ध्यान किया घर के अंदर उसने अल्मारी एवं दर्वाजों को देखा उसने सोचा था कि इन में कोई सजीव नहीं होगा परन्तो उसे एक छोटी सी मकडी नजर आई घर से बाहर भी वहा किसी ऐसे स्थान के बारे में नहीं सोच पाया जहां किसी न किसी प्रकार के जीव ना पाय जाते हूं पहली ने दूर-दूर के स्थानों के विशे में पढ़ना एवं सोचना प्रारंब किया उसे पता लगा कि लोगों ने तो जुआला मुखी के मुख यानी मुहाने में भी सुख्ष्म जीवों को खोच निकाला है चित्र संख्या 9.1 सजीवों के खोच के लिए इस चित्र में बूजो और पहली को एक विरिक्ष के नीचे पुस्तक पढ़ते हुए दिखाया गया है 9.1 सजीव एवं उनका परिवेश पहली एवं बूजो के मस्तिश्क में एक और विचार आया जिन स्थानों की उन्होंने सैर की थी वहां किस प्रकार के जीव पाए जाते हैं मुरिस्थल में उट थे, परवत पर बकरी एवं याग थे, पुरी के समुद्र तट पर केकड़े एवं अनेक प्रकार की मचलिया थी जिने मचुआरे पकर रहे थे, साथ ही चीटियों जैसे अनेक प्रकार के जीव इन सभी स्थानों पर उपस्थित थे इन ग्षित्रों में पाए जाने वाले विभिन प्रकार के पौधे अन्निक शित्रों के पौधों की प्रजातियों से भिन थे इन विभिन क्षित्रों का परिवेश कैसा था? क्या उनका परिवेश भी एक समान था? क्रिया कलाप एक, आए एक वन से प्रारंब करते हैं. यहां पाए जाने वाले सभी पौधूं, जन्तूं एवं वस्तूं के बारे में सूचिए. एक जंगल में पाए जाने वाले जन्तूं, पौधूं एवं वस्तूं को सारणी 9.1 के कॉलम एक में लिखिए. दूसरे एक शेत्रों में पाए जाने वाली वस्तूं, जन्तूं एवं पौधूं के नाम भी सारणी में लिखिए. प्रिष्ट अस्सी इस सारणी के प्रत्यक कॉलम में अधिकाधिक छोटी बड़ी वस्तूओं वजीवों को सम्मिलित करने का प्रयास कीजिए। जिस प्रकार की वस्तूओं हमें मिलती हैं वे शायद जीवित जन्तू या पौधे ना हूँ. संभवता ये पौधे के भाग जैसे सूखी पत्तियां या जन्तू के अफशेश जैसे हड्डियां हूँ. हमें विभिन प्रकार की मिट्टी तथा रोड़े भी मिल सकते हैं. अध्याय पांच में हम इसकी चर्चा कर चुके हैं कि समुद्री जल में लवन खुले हुए हैं. इस प्रकार की कुछ अन्य वस्तूओं भी हो सकती हैं. जैसे जैसे हम अध्याय को पूरा करेंगे, सारणी 9.1 में कुछ और उधारण सम्मिलित करते जाएंगे. जब हम अन्य रोचक स्थानूं की यात्रा करेंगे, तब सारणी के बारे में और चर्चा करेंगे. 9.2. आवास एवं अनुकूलन. क्रिया कलाप एक में आपके द्वारा सूची बद्ध किये गए पौधों एवं जन्तूं से आपको क्या मिला? क्या आपको अनेक प्रकार के सजीव मिले? तालिका 9.1 के मरुस्थल वाले कॉलम और समुद्र वाले कॉलम को ध्यान से देखिए. क्या आपको प्रतीत होता है कि इन दोनों कॉलम के जीव बहुत अलग प्रकार के हैं? इन दोनों क्षित्रों में किस प्रकार का परिवेश है? समुद्र में जन्तू तथा पौधे लवणिये जल यानि खारे पानी में रहते हैं, तथा श्वासन के लिए जल में विले वायू यानि आक्सीजन का उपियोग करते हैं. मुरुस्थल में जल बहुत कम मात्रा में उपलब्द होता है, मुरुस्थल दिन में बहुत करम एवं रात में ठंडा होता है, मुरुस्थल में पाए जाने वाले पौधे एवं जन्तू भूमी पर रहते हैं, एवं श्वासन के लिए आसपास की वायू का उपियोग करते हैं. चित्र 9.2 में उंट एवं उनका परिवेश दर्शाया गया है समुद्र तथा मुरुस्थल भिन प्रकार के परिवेश है और हम इन दोनों क्षित्रों में बिलकुल भिन प्रकार के पौधे और जन्तु देखते हैं क्या ऐसा नहीं है? आएए दो भिन प्रकार के परिवेश मुरुस्थल तथा समुद्र से दो जन्तु ओं उंट तथा मचली का प्रेक्षन करते हैं उंट की शारेरिक सनचना उसे मुरुस्थलिये परिस्थितियों में रहने योगे बनाती है सारणी 9.1 विभिन परिवेश में पाये जाने वाले जन्तु पौधे एवं अन्यवस्थुएं यहाँ पर कई कॉलम हैं पहले कॉलम में वन में दूसरे कॉलम में परवती एक्षित्र में तीसरे कॉलम में मरुस्थल में चौथे कॉलम में समुद्र में और अंतिम कॉलम में अन्यस्थान पर रहने वाले जन्तु पौधे एवं अन्यवस्थुओं के नाम बताएं प्रिष्ट 81 इग दिनों तक रह सकते हैं। हम अध्याय आठ में कर चुके हैं। उनकी यह आकरिती उन्हें जल के अंदर विचरन करने में सहायता करती है। मचलियों का शरीर चिकने शलकों से ठका होता है। ये शलक मचली को सुरक्षा तो प्रदान करते ही हैं। साथ ही उन्हें जल में सुगम गती करने में भी सहायक हैं। हमने अध्याए आठ में चर्चा की थी कि मचली के पंख एवं पूँच चप्टी होती हैं। जो उन्हें जल के अंदर दिशा परिवर्तन एवं संतुलन बनाए रखने में सहायता करते हैं। मचली के गिल यानी कलोम होते हैं जो उसे जल में श्वास लेने में सहायता करते हैं। हमने प्रित्वी पर पाए जाने वाले असंखे प्रकार के जंतुओं में से केवल दो धारन लिए। हम देखते हैं कि सजीवों की इन सभी किस्मों में ऐसी कुछ विशिष्ट संदचनाई होती हैं जो उन्हें अपने परिवेश में रहने योग्य बनाती हैं, जिसमें विप्राया पाए जाते हैं। अन्य आवशक्ताओं के लिए जीव अपने आवास पर निर्भर रहता है। आवास कार्थ है वास स्थान यानि एक घर। विभिन प्रकार के पौधे एवं जन्तू एक ही आवास में संयुक्त रूप से रह सकते हैं। स्थल यानि जमीन पर पाए जाने वाले पौधों एवं जन्तूओं के आवास को स्थलिये आवास कहते हैं। वन, घास के मैदान, मुर्स्थल, तटिये एवं परवतिये क्षित्र स्थलिये आवास के कुछ उधारण हैं। जलाशे, दलदल, जील, नदियां एवं समुद्र जहां पौधे एवं जन्तू जल में रहते हैं। जलिये आवास हैं। विश्व के विभिन भागों में पाये जाने वाले वनों, घास के मैदानों, मुर्स्थलों, तटिये एवं परवतिये क्षित्रों में भी बहुत विशमताएं हैं। यह सभी जलिये आवासों के लिए भी सत्ते हैं। किसी आवास में पाय जाने वाले सभी जीव जैसे कि पौधे एवं जन्तु उसके जैव घटक हैं। चटान, मिट्टी, वायू एवं जल जैसी अनेक निर्जी वस्तुएं आवास के अजैव घटक हैं। सूरिय का प्रकाश एवं उश्मा भी परिवेश के अजैव घटक हैं। हम जानते हैं कि कुछ पौधे बीजों से उगते हैं। आए बीज के अंकुरण से नए पौधे के बनने की प्रक्रिया में कुछ अजैव कारकूं की भूमिका का अध्यान करें। प्रिष्ट बयासी अपने परिवेश में होने वाले परिवर्तनों के साथ सामजजस से स्थापित करने के लिए कुछ जीवों में थोड़े समय के लिए परिवर्तन हो सकते हैं। उधारन के लिए यदि हम मैदानी क्षित्र में रहते हैं और अचानक ही उचे परवतिय क्षित्र में चले जाएं तो हमें कुछ दिनों तक श्वास लेने एवं शारीरिक व्यायाम में असुविधा हो सकती है। पहाड़ पर हमें तीवर गती से श्वास लेना पड़ता है। कुछ दिनों बात हमारा श्रीर परवतिय क्षित्र के वातावरण के प्रती अपने आपको ढ़ाल लेता है। तथा हमें श्वास लेने में कोई परिशानी नहीं होती। अलपवधी में किसी एक जीव के शरीर में होने वाले ये चोटे चोटे परिवर्तन परिया अनुकूलन कहलाते हैं। यहाँ परिवर्तन हजारों वर्षों में हुए अनुकूलन से भिन्न है। क्रिया कलाप दो, अध्याए एक में किये गए क्रिया कलाप पांच का इसमरण कीजिए, इस क्रिया कलाप में मूंग के बीज से अंकुर निकलाता है, अर्थात वे अंकुरित हो गए हैं, यहां बीज से एक नए पौधे का प्रारंभ है, मूंग के कुछ सूखे बीजों को एक अत्रित कीजिए, कुछ बीजों के एक धेर को अलग रखतें तथा शेश को एक दिन के लिए पानी में भीगने के लिए रखतें, भीगे हुए बीजों को चार हिस्सों में बाटें, उसमें से एक हिस्से को तीन चार दिन के लिए पूरी पानी में डूबो कर रखतें, सूखे हुई बीजों को तथा पानी में पूरी तरह डूबे हुए बीजों को बिलकुल ना हिलाएं, भीगे बीजों में से एक भाग को धूप वाले कमरे में तथा दूसरे भाग को पूरे अंधेरिक शेतर में रखतें, जैसे की अलमारी जिसम धूप नहीं जाती है। अंतिम भाग को बहुत ही थंडे वाता वरण में रखें जैसे की रेफ्रिजरेटर या उनके चारों और बर्फ लगा दें। इन तीन भागों को प्रती दिन चल में नम रखें तथा अधिक जल को निकाल दें। कुछ दिन बाद आप क्या देखते हैं? क्या सभी पांचो भाग समान रूप से अंकुरित होते हैं? क्या आप प्रकाश से दूर रखे भाग या अतिदिक थंडे परिवेश में रखे भाग में अंकुरन की दर में कमी या कोई भी अंकुरन नहीं देखते हैं? क्या आपने पाया कि वायू, जल, प्रकाश तथा उश्मा जैसे अजैव घटक सजीवों के लिए अत्यंत आवशक है? वास्तों में ये अजैव कारक सभी सजीवों के लिए महतपून है हम देखते हैं कि सजीव बहुत ठंडे और बहुत उश्न परिवेश में भी पाय जाते हैं क्या ऐसा नहीं है? ये जीव इस विशम परिवेश में जीवित रहने के लिए किस विशिष्ट वैवस्था को अपनाते हैं? यहां अनुकूलन काम आता है अनुकूलन अल्पकाल में नहीं होता है हाजारों वर्षों की अवधी में किसी क्षित्र के अजैव घटकों में परिवर्तन आते हैं वे जन्तू जो इन परिवर्तनों के प्रती अपने आपको नहीं ढाल पाते मर जाते हैं केवल वे जीव ही जीवित रहते हैं जो अपने आपको बदलते परिवेश के अनुसार अनुकूलित कर लेते हैं। जन्तु विभिन अजैव कारकों के लिए विभिन विधियों से अपने आपको अनुकूलित कर लेते हैं। इसका परिडाम भिन आवासों में जीवों की विविदता का होना है। आईए कुछ आवासों इनके अजैव घटकों एवं उसमें रहने वाले विभिन जीवों में अनुकूलन का अध्यान करें। 9.3. विभिन आवासों की यात्रा कुछ इस्थल ये आवास मरुस्थल मरुस्थल के अजैव घटकों एवं उसमें हम पहले ही चरचा कर चुके हैं। मरुस्थल में पाए जाने वाले अन्ने जन्तूं एवं पौधों में क्या होता है। क्या उनमें भी इसी प्रकार के अनुकूलन पाए जाते हैं। प्रिष्ट 83 इस चित्र में भूमी के भीतर एक चुहे और एक सांप को दर्शाया गया है। रातरी के समय जब तापमान में कमी आती है तो ये जंदू बाहर निकलते हैं। मरुस्थल में उगने वाले कुछ सामाने पौधों को चित्र संख्या 9.5 में दर्शाया गया है। यह पौधे मरुस्थल के प्रती किस प्रकार अनुकूलित हैं। चित्र संख्या 9.5 में मरुस्थल में उगने वाले कुछ पौधों को दर्शाया गया है जैसे कैक्टस यानि नागफणी। क्रिया कलाप 3 गमले में लगा एक कैक्टस तथा पत्यों वाला एक पौधा कक्षा में लाईए। दोनों पौधों के कुछ भाग को पौलिथीन थैली से ढखकर उसी प्रकार बांधिये, जिस प्रकार अध्याय साथ के क्रिया कलाप 4 में हमने पौधों में वाश्पो सर्जन का अध्यान करते समय बांधा था। गमले में लगे पौधों को धूप में रख दीजिए तथा कुछ घंटे बाद इनका प्रेक्षन कीजिए। आप क्या देखते हैं? क्या आप दूनों पौलिथीन थैलियों में एककत्रिज जल की मात्रा में कोई अंदर देखते हैं? मौरुस्थलिये पौधे वाश्पो सर्जन द्वारा जल की बहुत कम मात्रा निश्कासित करते हैं। मुरुस्थलिये पौधों में पत्तियां या तो अनुपस्थित होती हैं अथवा बहुत छोटी होती हैं। कुछ पौधों में पत्तियां काटों यानि शूल का रूप ले लेती हैं। इससे पत्तियों से होने वाले वाशपो सर्जन में होने वाले जल हिरास में कमी आती है। नाकफनी में पत्ति जैसी जिस सर्णचना को आप देखते हैं वहाँ वास्तों में इसका तना है। जैसा कि चित्र संक्या 9.5 में दर्शाया गया है। इन पौधों में प्रकाश संशलेशन समानिता तने में होता है। तना एक मोटी मोमी परस्ते ढका होता है जिससे पौधों को जल संदक्षण में सहता मिलती है। अधिकतर मरुस्तलिय पौधों की जड़ें जल अफशोशन के लिए मिट्टी में बहुत गहराई तक चली जाती हैं। परवतिय क्षित्र ये आवास्त क्षित्र समानिता बहुत ठंडे होते हैं और इन में तेज हवा चलती है। कुछ परवतिय क्षित्रों में शीत काल में हिम पाद भी होता है। परवतिय क्षित्रों में पौधों एवं जन्तों की अनेक प्रजातियां पाई जाती हैं। क्या आपने चित्र 9.6 में दर्शाय गए व्रिक्ष देखे हैं। चित्र 9.6 में परवतिय आवास के कुछ व्रिक्ष दिखाए गए है. यदि आप परवति एक शित्र में रहते हैं, अथ्वा वहाँ घूमने गए हैं, तो आपने ऐसे अनेक विरिक्ष देखे हूंगे. परंतु क्या आपने ऐसे विरिक्षों को अनेक शित्रों में भी देखा है? ये विरिक्ष अपने आवास में विद्धिमान परिस्थितियों में रहने के लिए किस प्रकार अनुकूलित हैं ये विरिक्ष समानिता शंक्वाकार होते हैं तथा इनकी शाखाएं तिर्ची होती हैं इन में से कुछ विरिक्षों की पत्तियां सुई के आकार की होती हैं। इससे वर्षा का जल एवं हिम सरलता से नीचे की ओर खिसक जाता है। परवतों पर इन विरिक्षों से अधिक भिन आकरिती एवं आकार वाले विरिक्ष भी मिल सकते हैं। परवत पर जीवित रहने के ल पहाडी बकरी के मजबूत खुर उसे ढालदार चट्टानों पर दौरने के लिए अनुकूलित बनाते हैं। जैसे जैसे हम परवतियक शित्रों में उपर चढ़ते जाते हैं, परिवेश का सोरूप बदलता जाता है। और हमें विभिन उचाईयों पर पाए जाने वाले जीवों के अनुकूलन में विविदता दिखाई देती है। घास इस्थल शेर वन में अथवा घास इस्थल में रहता है। तथा एक ऐसा शक्तिशाली जन्तू है जो हिरन जैसे जन्तूओं का शिकार कर उन्हें मार कर खा जाता है। यहां मटमेले यानि हलके भूरे रंग का हुदा है। एक शेर एवं हिरन का चित्र देखिए। चित्र संख्या 9.8 इन दोनों जन्तूओं की आखें उनके चेहरे पर किस प्रकार इस्थित हैं। क्या वे चेहरे के सामने हैं अथवा पार्श में हैं। शेर के अगले पैर के नकर लंबे होते हैं, जिन्हें वो पादांगुलियों के अंदर खींच कर छिपा सकता है। क्या शेर की ये सनचनाएं उसके जीवन यापन में साहता करती हैं। उसका मटमेला यानि हलका भूरा रंग शिकार के दौरान उसे घास के सूखे मैदानों में छिपाए रखता है। और शिकार को पता भी नहीं चलता। चेहरे के सामने की आँखें उसे वन में दूर तक शिकार खोजने में सहायक होती हैं। चित्र संख्या 9.7 A में एक पहाड़ी तेंदुआ, B में याक तथा C में पहाड़ी बकरी को प्रदशित किया गया है। ये परवतिये आवास के प्रती अनुकूलित होते हैं। प्रिष्ट पिच्च्यासी चित्र संख्या 9.8 A में एक शेर, एवं B में हिरन का चित्र है। हिरन को अपने शिकारी, शेर जैसे जन्तु जो उसे अपना शिकार बनाते हैं, उनकी उपस्तिती की जानकारी आवशक है। ताकि वो उसका शिकार न बन सकें और वहां से भाग जाएं। उसके लंबे कान उसे शिकारी की गतिविधी की जानकारी देते हैं। इसके सिर के पाश में दून ओर इस्थित आखें, प्रतीक दिशा में देख कर खतरा महसूस कर लेती हैं। हिरन की तेजगती उसे शिकारी से दूर भागने में सहायक होती है। शेर, हिरन तथा अन्यजन्थूं एवं पौधों में और भी बहुत सी विशिष्ट सन्रचनाएं होती हैं, जो उन्हें उनके आवास में जीवित रहने योग्य बनाती हैं। कुछ जलिये आवास समुद्र समुद्र में रहने के लिए मचली के अनुकूलन के विशे में हम चर्चा कर चुके हैं। दूसरे बहुत से समुद्री जन्तूओं का शरीर भी धारा रीखिये होता है, जिससे वह जल में सुगमता से चल सकते हैं। स्कुइट एवं ऑक्टोपस जैसे कुछ समुद्री जन्तूओं का शरीर आम तोर पर धारा रीखिये नहीं होता। वे समुद्र की गहराई में तलहटी में रहते हैं तथा अपनी और आने वाले शिकार को पकड़ते हैं। जब वे जल में चलते हैं तो अपनी शरीर को धारा रीखिये बना लेते हैं। जल में श्वास लेने के लिए इनमें गिल यानि क्लोम होते हैं। डॉल्फिन एवं भेल जैसे कुछ जन्तूओं में गिल नहीं होते। ये सिर परिस्थित नासा द्वार अथवा वात चित्रों द्वारा श्वास लेते हैं। ये जल में लंबे समय तक बिना श्वास लिए रह सकते हैं। वे समय समय पर समुद्री सतह यानि जल से बाहर आकर श्वासन चित्रों से जल बाहर निकालते हैं। एवं श्वासद्वारा स्वच्छ वायू अंदर भरते हैं। क्या आपने कभी दूरदर्शन पर अथ्वा समुद्री जीवन पर चल्चित्र में डॉल्फिन की इस रोचक क्रिया को देखा है। तालाब एवं जील क्या आपने तालाब, जील, नदियों एवं नालों में पौधों को उगे देखा है। यदि संभव हो तो समीब वर्ति किसी तालाब के भ्रमण पर जाईए और वहां दिखाई देने वाले कुछ पौधों को बाहर निकाल लीजिए। इन पौधों की पत्तियां, तने और जड़ें किस प्रकार वैवस्थित हैं। इन में से कुछ पौधों की जड़ें जलाशे की तलहटी की मिट्टी में स्थिर रहती हैं, जैसे कि चित्र 9.9 में दर्शाया गया है। यहां कुछ जलिये पौधों को जल सतह पर पलवन करते हुए दिखाया गया है। आंशिक रूप से जलमगन पौधे जिनकी जड़ें मिट्टी में स्थिर हैं और कुछ पौधे पूर्टा जलमगन हैं। इस थलिये पौधों में जड़, मिट्टी से जल एवं खनिज पोशकों के अफशोशन का महतपूर कारे करती हैं। परंतु जलिये पौधों में जड़ें आकार में बहुत छोटी होती हैं। एवं इनका मुख्य कार्य पौधे को तलहटी में जमाय रखना होता है। इन पौधों का तना लंबा, खोखला एवं हलका होता है। तना जल की सतह तक वृध्धी करता है। जबकि पत्तियां एवं फूल जल की सतह पर प्लवन करते रहते हैं। कुछ जलिये पौधे जल में पून रुपेन डूबे रहते हैं। ऐसे पौधों के सभी भाग जल में वृध्धी करते हैं। इन में से कुछ पौधों की पत्तियां संक्री एवं पतले रिबन की तरह होती हैं। यह बहते जल में सरलता से मुड़ जाती हैं कुछ अन्य जलमंगन पौधों में पत्तियां बहुत अधिक विभाजित होती हैं जिससे जल इनके बीच से बहता रहता है और पत्ती को कोई ख्षती भी नहीं होती मेंड़क आम तोर पर तालाब में पाया जाने वाला एक जन्तू है यहाँ तालाब के जल एवं इस्थल दोनों पर रह सकता है इसके पश्चपाद लंबे एवं मस्बूत होते हैं जो उन्हें छलांग लगाने एवं शिकार पकड़ने में सहयता करते हैं इनके पश्चपाद में जाल युक्त पादांगुलियां होती हैं जो उन्हें तैड़ने में सहयता करती हैं हमने केवल कुछी जन्तूओं एवं पौधों की चर्चा की है जबकि विभिन आवास में रहने वाले जीवों की संख्या बहुत अधिक है अध्याय साथ में सुझाए क्रिया कलाप के अंतरगत जब आप पत्तियों की एल्बम तयार कर चुके होंगे तब तक आप पौधों की अनेक प्रजातियों के बारे में जानकारी कर चुके होंगे कल्पना कीजिए कि यदि हम कृत्वी के सभी क्षित्रों में उपलब्ध पौधों की पत्तियों का एल्बम तयार करें तो उनमें कितनी विविदता होगी 9.4. हमारे आसपास के जीव हमने विभिन आवास क्षित्रों की यात्रा की तथा अनेक पौधों एवं जन्तूओं की चर्चा भी की क्रिया कलाप एक में हमने विभिन परिवेश में पाय जाने वाली वस्तूओं पौधों एवं जन्तूओं की सूची बनाई कल्पना कीजिए कि यदि हम जानना चाहें कि हमारी सूची में सजीव के कौन से उधारण है आये वन में पाई जाने वाली वस्तूओं के विशे में सूचें वरिक्ष, आरोही लता, विसरपी लता, छोटे बड़े जन्तू, पक्षी, सर्प, कीट, चटान, पत्थर, मिट्टी, जल, वायू, सूखी पत्तियां, मृत जन्तू, छत्रक एवं काई यानि मौस वन में पाई जाने वाली विभिन वस्तूओं के कुछ उधारण हैं इन में से कौन सजीव हैं? अपने चारों और पाई जाने वाली विभिन वस्तूओं के विशे में सोचिए, तथा उन्हें निर्जीव एवं सजीव समूहों में बाटिए कुछ प्रकरणों में हमारे लिए यहाँ आसान होगा उधारणता हमारे घर की कुर्सी अथवा मेज जैसी वस्तूओं सजीव नहीं हैं पहेली एडवर्ड लेड द्वारा रचित कम्प्लीट नॉनसेंस का यह चंद पढ़ रही थे मेज ने कुर्सी से कहा तुम्हें पता नहीं है मैं गर्मी में कितनी तपी हूँ एवं अपने पैरों की बिवाई से यदि हम थोड़ा टहल पाते हम थोड़ा बोल पाते प्राथना करो हम वायू ले सकें कुरसी ने मेज से कहा अब तुम जानती हो कभी हम समर्थ नहीं है तुम कैसी मूरकता पूर्ण बाते करती हो जबकि तुम जानती हो हम चल नहीं सकते मेज ने ठंडी सांस भड़ते हुए कहा कोशिश करने में क्या हर्च है मेरे पास भी उतने ही पैर है जितने तुम्हारे हम दू पैरों पर क्यों नहीं चल सकते पहली और पूजू को कविता बहुत मज़ेदार लगी क्यूंकि वे जानते थे कि मेज और कुर्सी सजीव नहीं है अता ये ना तो चल सकते हैं न बोल सकते हैं हम जानते हैं कि कुर्सी, मेज, पत्थर अथवा एक सिक्का सजीव नहीं है इसी प्रकार हम जानते हैं कि हम जीवित हैं और हमारी ही तरह संसार के सभी मनुष्य तथा कुट्ता, बिल्ली, बंदर, गिलहरी, कीट जैसे जन्तू सभी सजीव हैं। हमें कैसे पता चलता है कि कोई वस्तू सजीव है। कभी-कभी यह निरने करना इतना आसान नहीं होता। हम कहते हैं कि पौधे सजीव हैं, परंतू वे कुट्ते अथवा कभूतर की भांती चल नहीं सकते। दूसरी ओर एक कार अथवा बस चल सकती है। फिर भी हम उन्हें निर्जीव कहते हैं। पौधे एवं जन्तू समय के साथ वृध्धी करते हैं। परंतू कई बार ऐसा भी प्रतीत होता है, जैसे कि आकाश में बादल अपने आकार में वृध्धी कर रहे हों, तो क्या इसकार्थ है कि बादल सजीव हैं। नहीं। तो आखिरकार हम निर्जीव एवं सजीवों में अंतर किस प्रकार करेंगे। क्या सजीवों में कुछ विशेश लक्षण होते हैं, जो उन्हें निर्जीव पतार्थों से अलग करते हैं। आप स्वयम सजीवों का एक बहुत अच्छा उधारण हैं। आप में ऐसे कौन से विशेश लक्षण हैं जो आपको निर्जीव वस्तूओं से अलग करते हैं। अपनी नोटबुक में ऐसे कुछ लक्षणों के नाम लिखिए। अपनी बनाई सूची को ध्यान से देखिए। एवं पता लगाईए कि कौन से लक्षण अन्य जन्तूओं अथ्वा पौधों में भी पाये जाते हैं। संभवता इन में से कुछ लक्षण सभी सजीव वस्तूओं में एक समान होंगे। क्या सभी सजीवों को भोजन की आविशक्ता होती है। अध्याए एक एवं दो में हमने यह जाना कि सभी जीवों को भोजन की आविशक्ता होती है। भोजन हमारे लिए एवं विभिन जन्तूओं के लिए नितांत आविशक है। हमने यह भी सीखा कि पौधे प्रकाश संचिलेशन के द्वारा अपना भोजन स्वयम बनाते हैं। जन्तू भोजन के लिए पौधों अथवा अन्य जन्तूओं पर निर्भर रहते हैं। भोजन सजीवों को उनकी वृध्धी के लिए आवशक उर्जा प्रदान करता है। सजीवों को उनके अंदर होने वाले अन्य जैव प्रक्रमों के लिए भी उर्जा की आवशकता है। क्या सभी जीवों में वृध्धी परिलक्षित होती है? क्या चार वर्श पुराना कुरता आपको अभी भी ठीक आता है? इसे आप अब और नहीं पहन सकते? क्या ऐसा नहीं है? इन वर्शों में आप लंबे हो गये हैं, आपको इसका आभास नहीं हो रहा है, लेकिन आप मे हर समय वृध्धी हो रही है और कुछ वर्ष बाद आप वयस्क हो जाएंगे। चित्र संख्या 9.10 जन्तुओं के बच्चे भी वृध्धी कर वयस्क हो जाते हैं। आपने अवश्य देखा होगा कि कुत्ते के पिल्ले वयस्क हो जाते हैं। एक अंडे से स्फुटित होकर चूजा यानि मुर्गी का पच्चा वृध्धी करके मुर्गी अथवा मुर्गा में परिवर्थित हो जाता है। प्रेश्ट 88 चित्र संख्या 9.11 इस चित्र में एक चूजा वृध्धी करके वयस्क हो जाता है, इसको प्रदशित किया गया है। अपने चारों और पाए जाने वाले विभिन प्रकार के पौधों का अवलोकन कीजिए। इन में से कुछ बहुत चोटे तथा नवजात हैं, तो कुछ विक्सित हैं। ये सभी वृध्धी की विभिन स्थितियों में हो सकते हैं। कुछ दिनों और कुछ सप्ताबाद पौधों को देखिए। आप देखेंगे कि उनकी लंबाई में वृध्धी हुई है। वृध्धी सभी सजीवों में होती है। क्या आप सोच सकते हैं कि निर्जी वस्तु वृध्धी प्रदशित नहीं कर सकते। क्या सभी सजीव श्वासन करते हैं? क्या हम श्वासन के बिना जीवित रह सकते हैं? जब हम श्वास छोड़ते हैं तो श्रीर के अंदर की वायु बाहर निकल जाती है. श्वास लेना श्वासन क्रिया का एक हिसा है श्वासन में अंदर ली गई वायू की आक्सीजन की कुछ मात्रा का उप्योग होता है इस क्रिया में बनी कार्बन डाय ओक्साइट को हम श्वास द्वारा बाहर निश्काशित कर देते हैं गाए, भैस, कुत्ता तथा बिल्ली जैसे कुछ जन्तूओं में श्वासन क्रिया मनिश्री की तरह ही होती है इन में से किसी भी जन्तू का विश्राम की अवस्था में प्रेक्षण कीजिए तथा उसके उदर की गती पर ध्यान दीजिए यहां मंद गती उनकी श्वास लेने की क्रिया को दर्शाती है श्वासन सभी सजीवों के लिए आवशक है ग्रहन किये गए भोजन से श्वासन के द्वारा ही हमारी शरीर को उज़ा मिलती है कुछ जन्तूओं में गैस आदान प्रदान का तरेका भिन हो सकता है जो श्वासन का एक हिस्सा होता है उधारन के लिए केच वा तो अचा द्वारा सांस लेता है हमने पढ़ा है कि मचली के गिल होते हैं जिनकी साहेता से वह जल में विले वायू से अक्सीजन अफ्शोशित कर लेती है क्या पौधे भी श्वासन करते हैं? पौधों की श्वासन करिया में गैसों का आदान प्रदान, मुक्यता उनकी पत्तियों द्वारा होता है पत्तियां सूक्ष्म रंधरों द्वारा वायू को अंदर लेती हैं तथा ऑक्सीजन का उप्योग करती हैं वहां कारबन डाय ओक्साइट वायू में निश्काशित कर देती हैं हम जानते हैं कि प्रकाश की उपस्थिती में पौधे वायू की कारबन डाय ओक्साइट का उप्योग भूजन बनानी के लिए करते हैं तथा ऑक्सीजन छोड़ते हैं श्वासन क्रिया दिन और रात दोनों में ही निरंतर चलती रहती है भूजन बनाने की प्रक्रिया में निश्कासित ऑक्सीजन की मात्रा पौधे द्वारा श्वासन में उप्योग की गई ऑक्सीजन की अपेक्षा बहुत अधिक होती है प्रिष्ट नवासी तो क्या होता है? आपकी आखें स्वाता ही कुछ इक्षण के लिए बंध हो जाती हैं, जब तक कि वे तेज प्रकाश की अभ्यस्त नहीं हो जाती. आपका प्रिये व्याँजन तेज प्रकाश एवं कांटा उप्रोक्त स्थितियों में आपके बाहे वातावरण में होने वाले परिवर्तनों के कुछ उधारण हैं। हम इन सभी प्रकार के परिवर्तनों के प्रती अनुक्रिया करते हैं। वातावरण में होने वाले इन परिवर्तनों को उद्धीपन कहते हैं। क्या दूसरे जन्तुओं में भी उद्धीपन के प्रती अनुक्रिया होती है? खाना देते समय जन्तु यानि पशु के वैवहार को ध्यान से देखिए. क्या वे भोजन देखते ही अचानक अधिक चैतन्ने नहीं हो जाते? जब आप एक चिडिया की ओर कदम बढ़ाते हैं तो वो क्या करती है? जब जंगली जानवरों पर तीवर प्रकाश डालते हैं तो वे भाग खड़े होते हैं. इसी प्रकार यदी रात्री में आप रसोई घर में बल्बु प्रदीप्त कर देते हैं तो कौक्रोच अचानक अपने छिपने के स्थान में भाग जाते हैं. क्या आप जन्तूँ में उद्धीपन के प्रती अनुक्रिया के कुछ और उधारन दे सकते हैं? क्या पौधे भी उद्धीपन के प्रती अनुक्रिया दर्शाते हैं? कुछ पौधों के पुष्प केवल रात्री के समय ही खिलते हैं. कुछ पौधों के पुष्प सूर्यास्त के बाद बंध हो जाते हैं. चुई मुई यानि गुल मेहन्दी के पौधे की पत्तियां चूने पर अचानक मुर्जा यानि सिकुड जाती हैं. यहाँ पौधों में उद्धीपन के प्रती अनुक्रिया के कुछ उधारन हैं. क्रिया कलाब चार एक कम्री की खिड़की जिससे दिन के समय धूप यानि सूर्या का प्रकाश आता हूँ. उसके पास एक पौधे का गमला रखिये. जैसा कि चित्र संख्या 9.12 में पौधे की सूर्य के प्रकाश के प्रती अनुक्रिया को प्रदशित किया गया है. कुछ दिनों तक पौधे को नियमित जल देते रहें. क्या यह पौधा खुले स्थान पर रखे पौधे की तरह सीधा उपर की ओर व्रिध्धी करता है? यदि यह सीधा व्रिध्धी नहीं करता, तो ग्याद कीजिए यह किस ओर मुड़ता है? आपके विचार में क्या यह किसी उद्धीपन के प्रती अनुक्रिया है? सभी सजीव वस्तुएं अपने परिवेश में होने वाले परिवर्तनों के प्रती अनुक्रिया दर्शाती हैं. सजीवों में उत्सरजन सभी सजीव भूजन करते हैं. जीव इस ग्रहन किये हुए भूजन की संपूर्ण मात्रा का उपयोग नहीं करता. आहार का केवल कुछी भाग जीव के शरीर त्वारा उपयोग में आता है. भूजन के बचे हुए शेश भाग का क्या होता है? वे इसे अप्षिस्ट के रूप में शरीर से बाहर निकाल देत हैं. विभिन जैव प्रक्रमों के फलसरूप हमारे शरीर में कुछ अप्षिस्ट पदार्थ उत्पन होते हैं. सजीवों द्वारा इन अप्षिस्ट पदार्थों के निशकासन के प्राक्रम को उत्सर्जन कहते हैं. क्या पौधों में भी उत्सर्जन होता है? हाँ, पौध प्रिष्ट नब्बे क्या सभी सजीव प्रजलन करते हैं? क्या आपने कभी कबूतर अत्वा किसी पक्षी के नीड यानी घोसले देखे हैं? वे नीड में अंडे देते हैं, कुछ अंडे प्रसफुटित होते हैं, तथा उनसे छोटे-छोटे बच्चे बाहर निकल आते हैं. चित्र संख्या 9.13a में एक पक्षी को उसके घोसले के पास दिखाया गया है, उसके घोसले में कुछ अंडे भी दिखाया गया है. जबके दूसरे चित्र यानि 9.13b में एक पक्षी को घोसले में मौजूद अपने बच्चों को भोजन खिलाते हुए दिखाया गया है. जन्तू प्रजनन द्वारा अपने समान संतान उत्पन निकरते हैं. भिन्य जन्तूओं में प्रजनन का धंग अलग-अलग होता है. कुछ जन्तू अंडे देते हैं, जिनसे शिशू निकलते हैं, जबकि कुछ जन्तू शिशू को जन्म देते हैं. चित्र संक्या 9.14 में ऐसे ही बच्चे देने वाले कुछ जन्तूओं को दिखाया गया है चित्र में एक कुत्ते को अपने पिल्लों के साथ, एक बिल्ली को अपने बच्चों के साथ और एक गाय को अपने बच्चडे के साथ दिखाया गया है पौधे भी प्रजनन करते हैं जन्तुओं की तरह पौधों में भी प्रजनन के तरीके भिन भिन हैं भहुसे पौधे बीजों द्वारा प्रजनन करते हैं पौधे बीज उत्पादित करते हैं हम उन्हें अंकुरित करके नए पौधे उगा सकते हैं चित्र संख्या 9.15 में एक पौधे का बीज अंकुरित होकर नया पौधा बनने की प्रक्रिया को दिखाया गया है। कुछ पौधे बीज की अतिरिक्त अपने काईक भागों द्वारा भी नय पौधे उत्पन्ने करते हैं। उधाररता आलू के कलिका वाले भाग से नया पौधा बनता है। चित्र संख्या 9.16 में आलू की सुप्त कलिका से उकते हुए एक पौधे को दिखाया गया है। पौधे कलम द्वारा भी उगाय जाते हैं। क्या आप स्वैम इस विधी द्वारा पौधा उगाना चाहेंगे। क्रिया कलाप पाँच गुलाब अध्वा महंदी की धड कलम लीजिए। इसे मिट्टी में लगाईए। इसे नियमित रूप से जल दीजिए। आप कुछ दिनों के बाद क्या देखते हैं। कलम से पौधा बनाना सरल कारे नहीं है। यदि आपकी कलम में वृधी नहीं हु तो निराश ना हूँ। आठ में हमने जन्तों में गती के विभिन तरीकों की चर्चा की थी। वे एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते हैं तथा उनके शरीर में अन्य प्रकार की गती भी दिखाई देती हैं। पौधों की विशे में क्या विचार है? क्या वे भी गती करते हैं? पौधे समानिता भूमी में चकड़े रहते हैं, अताः वे एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं जा सकते हैं. परन्तु विभिन पदार्थ जैसे की जल, खनिच, एवं संशलेशित खाद्य पदार्थ पौधे के एक भाग से दूसरे में समभित होते हैं. क्या आपने पौधों में अन्य प्रकार की गती भी देखी हैं? पुष्पों का खिलना एवं बंध होना. क्या आप याद कर सकते हैं कि कुछ पौधे विभिन उद्धी पनों के प्रती किस प्रकार अनुगिरिया करते हैं? हम कुछ निर्जीव वस्तूओं को भी गती करते दे से किसी प्रकार भिन्न है? प्रकृती में विविद प्रकार के जीव हैं, लेकिन उन सभी में कुछ लक्षण एक समान होते हैं, जिसकी हम पहले चर्चा कर चुके हैं. मृत्यू सजीवों के लिए एक सामान लक्षण है, चूंकि जीव की मृत्यू होती है. इसलिए जीवों की प्रजातियां हजारों वर्षों तक तभी अस्तित्व में रह सकती हैं जब कि वे प्रजनन कर अपने समान संतान उत्पन्न करें। एक अकेला जीव प्रजनन किये बिना भी मर सकता है, परन्तु सजीव की प्रजाती तभी अस्तित्व में रहती है जब उसके सतस्यों में प्रजनन होता रहता है हमने देखा कि सभी सजीव वस्तुओं में कुछ विशिष्ट लक्षन समान रूप से दिखाई देते हैं, उन सभी को भूजन के आविशक्ता होती है, उन में श्वसन, उसर्जन, उद्धीपन के प्रती अनुक्रिया, प्रजनन, गती, एवं वृध्धी होती है, तथा मृत् कुछ निर्जीव वस्तुओं को जानते हैं, जिन में इन लक्षनों में से कुछ लक्षन दिखाई देते हैं, कार, साइकिल, घड़ी, इवं नदी का जल गती करते हैं, आकाश में चंद्रमा गती करता है, हमारे देखते देखते एक बादल के आकार में वृध्धी हो जाती है, क्या इन वस्तुओं को सजीव कहा जा सकता है, हमें सोयम से प्रश्न करना होगा, कि क्या इन में सजीवों के अन्य सभी लक्षन भी पाए जाते हैं, समानिता सजीवों में वे सभी लक्षन पाए जाते हैं, जिनकी हमने चर्चा की है, परंतु निर्जीव वस्तुओं मे वे सभी लक्षण एक साथ दिखाई नहीं देते। इस विशय को और अच्छी प्रकार से समझने के लिए आये किसी बीज के विशय में विचार करें कुछ विशिष्ट उधारन देखें उधारन ता मूंग के बीज के बारे में क्या होता है क्या यह जीवित है यहा एक दुकान अथवा भंडार में महिनों रखा रहता है तथा इसमें कोई वृध्धी नहीं होती अथवा जीवन के कुछ अन्य लक्षण भी दिखाई नहीं देते हैं परन्तु जब हम इनी बीजों को मिट्टी में बूकर जल से सीश्टे हैं तो यहा पौधा बन जाता है क्या महीनों तक दुकान में रखे बीज को भोजन की आविशक्ता थी अथवा इसमें उत्सर्जन, वृध्धी, अथवा प्रजनन हुआ था हमने देखा कि कुछ ऐसे भी उधारण हैं जब हम सरल्ता से नहीं कह सकते कि उनमें सजीवों के सभी लक्षण दिखाई दे रहे हैं जिससे इन्हें जीवित कहा जा सके प्रिष्ट बयानवे फिर जीवन क्या है? गेहूं की बोरी में अपना हाथ डालिए क्या आपको कुछ गर्मी का अनुभव होता है? गेहूं की बोरी में कुछ गर्मी उत्पन होती है यह गर्मी बीजों के श्वासन के कारण उत्पन हुई है हमने देखा कि बीजों में श्वासन की क्रिया उस समय भी चलती रहती है जबकि अन्य जैव प्रक्रम उतने सक्रिये नहीं होते संभवता हमारे प्रश्ण आखिर जीवन है क्या? का उत्तर देना इतना सरल नहीं हो सकता परन्तु अपने चारों और पाए जाने वाले जीवों की विविदता को देख कर अचानक ही मुँ से निकल जाता है कि जीवन सुन्दर है प्रमुक शब्द अनुकूलन जलिये आवास जैव घटक उत्सरजन वृत्थी आवास सजीव प्रजनन सहरांश किसी स्थान का परिवेश जिसमें पौधे, जन्तु एवं अन्य जीव रहते हैं उनका आवास कहलाता है विभिन प्रकार के पौधे एवं जन्तु एक ही आवास में एक साथ रह सकते हैं पौधों और जीवों के विशिष्ट लक्षण एवं सौभाव जो उन्हें एक आवास विशेश में रहने के अनुकूल बनाते हैं अनुकूलन कहलाता है आवास अनेक प्रकार के होते हैं परन्तु समानिता इन्हें स्थलिये यानी जमीन पर एवं जलिये आवास यानी जल में वर्गी क्रित किया जाता है विभिन आवास में सजीवों की विविद प्रजातियां पाई जाती हैं पौधे, जन्तु एवं सूक्ष्म जीव संयुक्त रूप से जैव घटक बनाते हैं प्रिष्ट तेरानवे चट्टान, मिट्टी, वायू, जल, प्रकाश एवं ताप हमारे परिवेश के कुछ अजैव घटक हैं सजीव वस्तुओं के कुछ सामाने लक्षण हैं उन्हें भोजन की आविशक्ता होती हैं वे श्वसन, उच्सर्जन, परियावरण के प्रती अनुक्रिया, प्रजनन, वृध्धी एवं गती करते हैं अभ्यास एक, आवास किसे कहते हैं? दो, कैक्तस मरुस्थल में जीवन यापन के लिए किस प्रकार अनुकूलित है? तीन, यहां कुछ वाक्य दिये गए हैं जिनमें रिक्तिस्थान हैं, उनमें सही शब्दों को भर कर वाक्य को पूरा कीजिए क, पौधे एवं जन्तों में पाए जाने वाले विशिश्ट लक्षन जो उन्हें आवास विशेश में रहने योग्य बनाते हैं, रिक्तिस्थान कहलाते हैं ख, स्थल पर पाए जाने वाले पौधों एवं जन्तों के आवास को रिक्तिस्थान आवास कहते हैं ग, वे आवास जिनमें जल में रहने वाले पौधे एवं जन्तों रहते हैं, रिक्तिस्थान आवास कहलाते हैं ग, मृता, जल एवं वायू किसी आवास के रिक्तिस्थान घटक हैं। ड, हमारे परिवेश में होने वाले परिवर्तन जिनके प्रती हम अनुक्रिया करते हैं, रिक्तिस्थान कहलाते हैं। चार, दिये गए शब्दों में कौन से निर्जीव वस्तुएं हैं। 7. सजीवों के विशिष्ट लक्षन सूची बद्ध कीजिए। 8. घास के मैदानी क्षेत्रों में रहने वाले जंतुओं को अपना अस्तित्व बनाए रखने के लिए तीवरिगती क्यों आवशक है। 9. संकेत घास इस्थल आवासों में छिपने के लिए व्रिख्षों की संख्या बहुत कम होती है। 9. प्रस्तावित परियूजनाए एवं क्रिया कलाप 10. अनेक पत्रिकाओं एवं समजार पत्रों में प्रिथवी के अतिरिक्त अन्य खगोलिये पिंडों पर संभावित जीवन की चर्चा होती रहती है। इन लेखों को पढ़कर कक्षा में चर्चा करें कि प्रिथवी के बाहर जीवन की क्या संभावना है। 2. एक स्थानिय चुडिया घर का भ्रमन कीजिए तथा पता लगाईए कि विभिन आवासों से लाए गए जन्तूं के लिए कौन-कौन से विशेश प्रबंध किये गए हैं। 3. पता लगाईए कि धुरूविय भालू एवं पैंगुईन के आवास कहा है। पता लगाईए कि हिमाले के परवती एक्षित्रों में जाने पर परवत की उचाई बढ़ने के साथ जन्तूं और पादियों की प्रजातियों में क्या परिवर्तन होते हैं। 5. एक आवास एलबम तयार किजिए। क्रिया कलाप एक में सुची बध जन्तू तधा पौधों के चित्र प्राप्त करने का प्रयास किजिए। तथा उन्हें एलबम के विभिन आवास खंडों में चिपका दीजिए। इन विभिन क्षित्रों में पाय जाने वाले व्रिक्षों के चित्र और पत्तियों की आकृति बनाकर उनसे संबंधित क्षित्रों में चिपका दीजिए। विभिनिक शित्रों के व्रिक्षों की शाखा विन्यास का चित्र बना कर उन्हें भी एल्बम में सम्मिलित कीजिए अंत में एक पैंगुईन का चित्र दिया गया है इसी के साथ सोला पाठों की इस पुस्तक का नवा पाठ यहां समाप्त हुआ समाच्छ छुस्फड़ काच्छ अंत में समाप्त पाठों की इस पुस्तक का पैंगुईन का यहां समाप्त पाठों की शुईन, कि जा समाच्छ पाठों की शुईन.